Everyone, welcome to my channel. So दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है हमारे एसओएल वाले स्टूडेंट्स के लिए। सो गाइस, एसओएल वाले जो स्टूडेंट्स हैं दोस्तों, आप लोगों को ये चीज़ तो पिछले कुछ दिनों से पता ही होगी और नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ आपको। दोस्तों, एसओएल का जो प्लेसमेंट सेल है वो पिछले कुछ दिनों से आप लोगों के लिए back to back job opportunities निकाल रहा है, यानी कि आप लोगों को जॉब ऑफर कर रहा है। दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि काफ़ी सारे हमारे एसओएल वाले ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि जॉब करना चाहते हैं या फिर जिनको जॉब करने की ज़रूरत महसूस होती है। सो दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में एसओएल का जो प्लेसमेंट सेल है उसने काफ़ी सारी जॉब्स आप लोगों के लिए निकाली हैं, लेकिन मैं उनके ऊपर वीडियो नहीं बना पाई थी क्योंकि उस टाइम मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। लेकिन दोस्तों, आज एक बिल्कुल new fresh job SOL placement cell की तरफ से निकाली गई है एंड दोस्तों ये बहुत ज़्यादा अच्छी जॉब मुझे लगी, इसीलिए दोस्तों आज की ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। एंड दोस्तों, इन फ्यूचर और भी जो जॉब वैकेंसीज आएंगी उनकी वीडियोस भी आपको मैं अच्छे से लेकर आऊँगी, आपके लिए आपको बताया करूँगी, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इन जॉब्स के बारे में पता चल ही नहीं पाता है और उनको लगता है कि जॉब कहाँ से ढूंढें। तो दोस्तों, इस तरीके से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको पूरी देखनी है। मैं आपको अप्लाई करना भी बताऊंगी कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले जॉब के बारे में देख लेते हैं कि बेसिकली जॉब है किस चीज़ की। तो दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ऊपर की तरफ नज़र आ रहा होगा, यहाँ लिखा हुआ है सेल्स ऑफिसर की जॉब। तो दोस्तों, ये एक सेल्स ऑफिसर की जॉब है जो कि आप लोगों को यहाँ पे नज़र आ जाएगा, सेल्स ऑफिसर। इसके लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो क्या-क्या होनी चाहिए उसके बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों, कोई भी ग्रेजुएट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है, यानी कि आपने चाहे बीए प्रोग्राम किया हो, बीकॉम ऑनर्स किया हो, बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स किया हो, कुछ भी कोई सा भी कोर्स आपने किया हो, आप इसके लिए ग्रेजुएट हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो, सॉरी इसके लिए आप लोग एलिजिबल हो। लेकिन दोस्तों, जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है वो एलिजिबल नहीं है। आपकी जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट होनी चाहिए तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। लेकिन यहाँ पे एक और कंडीशन इन्होंने रखी है जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी, engineers, MBA, BSc agriculture, MSc agriculture not eligible. यानी कि दोस्तों, जिन स्टूडेंट्स ने engineers, MBA, BSc agriculture, MSc agriculture किया है वो एलिजिबल नहीं है इस जॉब को अप्लाई करने के। इसके अलावा अगर आपने डिस्टेंस लर्निंग से एमबीए किया है तो आप एलिजिबल हो, यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्टेंस लर्निंग एमबीए अलाउड। तो दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो दोस्तों, ये बात हो गई आप लोगों की एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। अगर आप सिंपली ग्रेजुएट हो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो।
यहाँ पे लिखा हुआ है freshers allowed, work experience not mandatory. तो यानी कि दोस्तों अगर आप एक फ्रेशर हो, अभी तक आपने कहीं जॉब नहीं की है, तो भी आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपकी जो एज होनी चाहिए वो 26 साल से कम होनी चाहिए, यानी कि लेस देन 26 होनी चाहिए। तो दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं दोस्तों आपकी जो जॉब है वो कहाँ पर है। दोस्तों जॉब जो है ये ICICI Bank के अंदर निकली है, सेल्स ऑफिसर की जॉब। ICICI Bank एक बहुत बड़ा बैंक है, ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है। तो दोस्तों ICICI Bank के अंदर ये जॉब है, सेल्स ऑफिसर के नाम से आपको ये चीज़ पता चल जाएगी कि आपको बेसिकली इसमें एक ये सेलिंग की जॉब है। आपको नए नए कस्टमर्स को अपनी सर्विस और प्रोडक्ट्स के बारे में बताना है। इसके अलावा भी आपको कुछ काम करने होंगे जिसका पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है। पर्पस ऑफ the job, ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है एक बार अप्लाई करने से पहले। इसके अलावा दोस्तों जॉब की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी वो भी यहाँ पे मेंशन है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको एक ओवरव्यू बता देती हूँ। यहाँ पे आपको नए नए कस्टमर जनरेट करने होंगे, आपको नई नई जो लीड्स हैं यानी कि नए नए कस्टमर्स तक पहुँचना होगा, उनके बिजनेसेस तक पहुँचना होगा। आपको मंथली सेल्स टारगेट दिए जाएंगे जो आपको पूरे करने होंगे। इस तरीके से ये एक इस टाइप की जॉब है। तो दोस्तों ये जॉब की पूरा डिस्क्रिप्शन है। एंड अब बात करते हैं कि जॉब आपकी लगेगी कहाँ। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है लोकेशन वाले सेक्शन के अंदर कि all over India as per organisational requirements, यानी कि दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में आपकी जॉब कहीं पर भी लग सकती है। अगर आपके आसपास कोई आईसीआईसीआई का बैंक है, वहाँ पे किसी सेल्स ऑफिसर की रिक्वायरमेंट है तो वहाँ पे भी आपकी जॉब लग सकती है, थोड़ा दूर भी आपकी जॉब लग सकती है। तो यहाँ पे ये चीज़ बताई गई है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को क्या-क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, क्या-क्या स्किल्स आपके पास होने चाहिए, वो यहाँ पे बताया गया है। तो दोस्तों कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ यहाँ पे नहीं मांगी गई है, मैंने पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ यहाँ पे नहीं मांगी गई है। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, आप थोड़ा पेशेंट रह पाते हो, आप अच्छे से कस्टमर्स को हैंडल कर सकते हो, तो ये जॉब आपके लिए बहुत अच्छी है, बहुत बेस्ट है। तो दोस्तों ये सारी इसकी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। अब मैं आपको बताती हूँ आपको इस जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों चलिए फटाफट से हम लोग चलते हैं एसओएल की वेबसाइट के ऊपर। सो, दोस्तों मैं आप लोगों को एसओएल की वेबसाइट के ऊपर लेकर आ चुकी हूँ। हम लोग प्लेसमेंट सेल वाले सेक्शन के अंदर हैं। जिन स्टूडेंट को नहीं पता है कि ये ऑप्शन कहाँ पर है, उनके लिए मैं एक बार बैक जाकर बता देती हूँ, जिससे कि आप लोगों के माइंड के अंदर चीज़ें क्लियर हो जाएँ। तो दोस्तों बैक आप थोड़ा सा मैं आपको लेकर चलती हूँ। दोस्तों ये है एसओएल की जो वेबसाइट है उसका होम पेज। इस पेज के ऊपर आप लोग जैसे ही आएंगे तो थोड़ा नीचे आपको स्क्रोल करते हुए जाना है एंड यहाँ पर आप लोगों को एक लिंक नज़र आएगा प्लेसमेंट का। इसी लिंक के ऊपर जाकर आपको जॉब वैकेंसीज के अपडेट मिलते हैं। आप लोग टाइम टू टाइम इसको चेक करते रहिए, अदरवाइज टाइम टू टाइम मैं आप लोगों के लिए वीडियोस अब लाने ही वाली हूँ, आपकी कोई भी जॉब वैकेंसी मिस नहीं होगी।
तो दोस्तों, जैसे ही आप लोग इस वेब इस पेज के ऊपर आओगे, इस लिंक के ऊपर, यहाँ पे आपको नीचे की तरफ दो लिंक नज़र आएंगे। राइट now SOL की तरफ से ये दो जॉब वैकेंसीज निकाली गई हैं। दूसरी वाली जॉब वैकेंसी आप लोगों के लिए नहीं है, सिंपल ग्रेजुएट वाले स्टूडेंट के लिए नहीं है, लेकिन पहली वाली हमारे काम की है। तो दोस्तों, आपको इसी के ऊपर जाना है। जैसे ही आप लोग इस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे आप लोगों के सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, ICICI bank register here. तो दोस्तों, यहाँ से जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करना है अपनी इस जॉब वैकेंसी के लिए। तो जैसे ही आप लोग यहाँ क्लिक करोगे, आपके सामने अगेन एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है ICICI bank sales officer nomination form. तो दोस्तों, यहाँ पे वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, आपकी क्या एज होनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपको चाहिए एक ईमेल आईडी, आपको ईमेल आईडी यहाँ पे आपकी डालनी है। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आप लोग जाओगे, यहाँ पे आपको आपका नेम डालना है सेकंड कॉलम में। थर्ड कॉलम के अंदर आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है, फिर आप कहाँ रहते हो वो डालना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ डालनी है, आपने ग्रेजुएट हो या नहीं हो ये आपको डालना है। ऑब्वियसली ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट है तो ग्रेजुएट आपका होना ज़रूरी है। इसके अलावा आप इस जॉब के अंदर, यानी कि ये जो जॉब का जो रोल है उसके अंदर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको यस करना है। यहाँ पे आपको दोनों कॉलम्स में यस ही करना है। एंड इसके बाद आपने कौन से ईयर के अंदर अपनी ग्रेजुएशन पास आउट की है वो आपको यहाँ पे डालकर सबमिट करना है। एक चीज़ मैं आपको पहले बता देती हूँ दोस्तों, अभी आप लोग जब इसको अप्लाई करोगे तो सारी चीज़ें अच्छे से चेक कर कर डालिएगा, क्योंकि एक बार आपने सबमिट कर दिया तो उसके बाद आप चेंज नहीं कर सकते या फिर दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते। तो दोस्तों इस तरीके से सिंपल तरीके से आपको अप्लाई करना है। दोस्तों अगर आप लोग इस जॉब वैकेंसी के लिए अप्लाई करने वाले हो, आपको इंटरव्यू का कॉल आता है और आपकी जॉब लग जाती है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे आज तक कभी भी पता नहीं चला है कि एसओएल की तरफ से किसी भी स्टूडेंट को जॉब मिली है या नहीं मिली है। तो दोस्तों ये जानना काफ़ी ज़्यादा मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, ताकि पता चल पाए कि एसओएल की तरफ से जो जॉब्स निकाली जाती हैं वो कितनी ज़्यादा हेल्पफुल हैं स्टूडेंट्स के लिए। सो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी। आपका कोई भी बड़ा भाई बहन जो भी आपके जानकारी में जिन्होंने ग्रेजुएशन की हो एसओएल से एंड वो जॉब ढूंढ रहे हो, तो आप उनके साथ भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। इस वीडियो को आपको लाइक करना है, शेयर करना है एंड दोस्तों मिलती हूँ मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए thank you so much.